चाहे आपकी उम्र कितनी भी हो, डार्क सर्कल आपके फेस पे तो हो ही जाते हैं बहुत सारी चीज़ों से, खान पान से, लेकिन इस रेमेडी से आपको डार्क सर्कल बिल्कुल भी नहीं रहेंगे और बहुत ही जल्दी ख़त्म भी। Hello guys, welcome back to my channel. मैं श्वेता स्वागत करती हूँ आपको CocoLips में। Hope you are doing well. So इस रेमेडी को बनाने के लिए बहुत ही आसान सी कुछ इंग्रेडिएंट्स हमें चाहिए, जिसके लिए मैंने लिया है आलू का जूस निकाल लिया है। आलू को मैंने घिस करके उसका जूस मैंने एक्सट्रैक्ट करके निकाल लिया है, लगभग एक से डेढ़ चम्मच ये है। उसके बाद हमें डालना है कॉफ़ी पाउडर। अगर आपके पास कोई भी ब्रांड का कॉफ़ी पाउडर है तो आप एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर डाल लीजिए। उसके बाद हमें इसको मिक्स करने के लिए, अगर आपके पास बेसन है तो ठीक है, वरना गेहूं के आटे से भी बहुत ही अच्छा कॉम्प्लेक्शन आपका फेयर होता है, क्योंकि आपके जो डार्क सर्कल होते हैं ना, वो जो स्किन होती है आंखों के नीचे की, वो बहुत ज़्यादा पतली होती है, तो वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है, इसलिए हमें बहुत ज़्यादा कोई ऐसे इंग्रेडिएंट्स नहीं लेने हैं जिससे हमें हार्म पहुँचे। तो गेहूँ के आटा, गेहूँ का आटा बहुत ही अच्छा होता है। अगर आप गेहूँ का आटा नहीं इस्तेमाल करना चाहते तो आप बेसन का भी उपयोग कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप इन तीनों इंग्रेडिएंट को एकदम से मिक्स कर दीजिए। अगर आपको हनी लेना है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं, बट यहाँ पर मैंने हनी को स्किप किया है। और ये आपका पैक बन के रेडी हो चुका है। लगभग दो मिनट तक उसे रेस्ट दीजिएगा, इसके बाद अपने फेस पर अप्लाई करिएगा। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊँ कि ये मैं वीक में दो बार इस्तेमाल करती हूँ। मेरे आँख के नीचे का डार्क सर्कल वाकई में बहुत ज़्यादा कम हो गए हैं, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना मैं आप लोग को भी ये बता दूँ। तो मैं बता दूँ कि आपको एक कॉटन का, जैसे कॉटन बॉल होता है ना, वो ले सकते हैं, या फिर आपके पास एक कॉटन पैड भी आता है, आप उसको कट करके अपने आँखों के ऊपर लगा के उस पर रख भी सकते हैं। तो यहाँ पर मैं अपने आँखों के नीचे और ऊपर दोनों जगह मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। आलू में बहुत अच्छी खासियत होती है आपको डार्क सर्कल कम करने के लिए। आलू बहुत ठंडा भी होता है। आलू का जूस, अगर आप सिर्फ आलू का जूस लगाते हैं तो भी आपके रिज़ल्ट विजिबल होते हैं, लेकिन ये जो तीनों इंग्रेडिएंट्स मैं मिलाई हूँ ना, इस इंग्रेडिएंट से क्या होगा कि आपकी वहाँ की जो स्किन है ना, उसमें फाइन लाइन्स नहीं होगी। अगर आपकी आंखें कितने भी पफीनेस है, आपकी पफीनेस नहीं होगी आंखों में। अगर आपकी आंखें बहुत ज़्यादा गड्ढे में धंसी हुई है तो वो भी कम हो जाएगा। तो यहाँ पे इन तीनों का इस्तेमाल आप ज़रूर करें। अदरवाइज़ अगर आप रेगुलर बेसिस पे सिर्फ आलू का जूस भी इस्तेमाल करते हैं तो भी बहुत अच्छा होता है। तो यहाँ पर आपको अपने आँखों के ऊपर भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है फर्स्ट ऑफ ऑल, क्योंकि ये बिल्कुल नेचुरल है, आपके घर की चीज़ों से कुछ मिल मिल के बने हुए हैं, इसलिए बिल्कुल ही नेचुरल है। आप जाते हैं बाहर पार्लर में, बहुत सारी तरह की ट्रीटमेंट्स लेते हैं, वो कभी साइड इफ़ेक्ट्स करते हैं, कभी सूट नहीं भी करते हैं, और तो और दो के दस पैसे भी लग जाते हैं। तो क्यों ना आप घर पे इस इंग्रेडिएंट को इस्तेमाल करें और इसका लाभ उठाएँ। तो आपको इस, इसको अपने फेस पे अप्लाई करके लगभग पाँच मिनट तक मसाज देना होगा। मसाज देने के लिए आपको अपने फिंगर टिप से मसाज देना होगा और अपने आंखों के नीचे को प्रेशर बिल्कुल भी ना दें। प्रेशर ज़्यादा इसलिए ना दें क्योंकि वहाँ की जो स्किन होती है बहुत सेंसिटिव होती है। आपको हल्के हल्के अपने आंखों के नीचे मसाज करना है, उसके बाद उसको 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देना है जब तक ये सूखे ना। जब ये सूख जाएगा उसके बाद ही आपको इसका नेक्स्ट स्टेप जो करना है वो होगा हमारा वॉश, मतलब वॉश ऑफ, वॉश आउट करना है आपको। तो देखिए मेरा, मैं जो, मेरा जो इंग्रेडिएंट्स जो बचा था ना वो काफ़ी था। अगर आपको डार्क स्पॉट है तो ये वहाँ भी डेफिनेटली काम आएगा। अगर आपके फेस पे कहीं भी डार्कनेस लग रहा है आपको तो आप उसको यहाँ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इवन आप पूरे फेस पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट यहाँ पे मैं सिर्फ डार्क सर्कल का बता रही हूँ। ये डार्क सर्कल पे मैंने अच्छे से कोटिंग की है। बची हुई जो रेमेडी थी ना उसको मैंने अच्छे से भर भर के लगा लिया क्योंकि बहुत अच्छा रिजल्ट देगा। अगर आपकी एज जो भी है, आपको लगता है कि मेरी एज ऐसी है, वैसे तो डार्क सर्कल बेसिकली ट्वेंटी फाइव के बाद ही होते हैं, बहुत लोगों को कम एज में भी हो जाते हैं। तो प्लीज़ आप अपना डाइट का ख्याल रखिए, हरी सब्जियां खाइए, पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीजिए, हाइड्रेट रहिए और तो और नींद आठ घंटे ज़रूर लीजिए क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मस्ट होता है। तो देखिए यहाँ पर मैं इसे अच्छे से लगा चुकी हूँ। अब हमें इसको कुछ देर तक रखना है। तो यहाँ पर आप इसके ऊपर जो पोटैटो स्लाइस है उसको भी रख सकते हो और आराम से 10 से 15 मिनट के लिए लेट सकते हो, या फिर अगर आपके पास कुकुम्बर है उसके स्लाइस लेके भी आप अपने आँखों के ऊपर रख के आराम से लेट सकते हो। 10 से 15 मिनट के बाद ये इतना अच्छा वर्क करेगा। जो कॉफ़ी होता है ना वो ब्लैकनेस हटाने का काम करता है। अगर आपके फेस पे बहुत ज़्यादा कालापन हो गया है तो कॉफ़ी बहुत अच्छे से निकाल देगा, इसलिए मैंने यहाँ पे कॉफ़ी मिलाया है। तो आपको इसे रख कर कुछ देर वेट करना है। अब देखिए मैंने कम से कम 10 से 15 मिनट तक इसको रखा था। अब आती है वॉश आउट करने की बारी। तो मैं आपके पास साथ में वॉश आउट करके आती हूँ, उसके बाद मैं आपको इसका रिज़ल्ट दिखाती हूँ कि कितना अच्छा रिज़ल्ट है इसका। देखिए मेरे फेस का ये रिज़ल्ट बहुत अच्छा है। जब भी आप मुंह को धुलते हैं तो टॉल जो भी है, आप रुमाल जो भी आप यूज़ करते हैं उसको आप डैप डैप मोशन में हमेशा करें, घिसे नहीं, क्योंकि आंखों का एरिया है, पार्ट्स उसको बहुत सेंसिटिव होते हैं, मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ। तो ये आप हफ्ते में तीन बार करिए। आपको बहुत ज़्यादा डार्क सर्कल है ना तो आप एक हफ्ते रोज़ाना करिए। सात दिन का चैलेंज देती हूँ, सात दिन के अंदर आपके डार्क स्पॉट्स एकदम आपके जो आंखों के नीचे सारे विजिबल हो जाएगा, आपका एकदम क्लीन हो जाएगा। लोग आपको पहचानने से इनकार कर देंगे और तो और आपके साथ में ये रेमेडी ज़रूर पूछेंगे कि ये कौन सी रेमेडी आपने अपनाई है। तो फिर आई होप आपको ये वीडियो मेरी पसंद आई होगी। तो यहाँ पर क्या करना है, आपको एक कोई भी अच्छा सा मॉइस्चराइज़र लेना है और अपने आँखों के नीचे ऊपर अच्छी तरह से लगाकर उसको थोड़ा सा मसाज देना है ताकि उस वहाँ का ब्लड सर्कुलेशन थोड़ा अच्छा हो जाए। आप चाहे तो अपने पूरे फेस पर भी अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी मॉइस्चराइज़र अगर आपके पास नहीं है तो आप एलोवेरा जेल ले लीजिए, विटामिन का कैप्सूल ले लीजिए। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye guys.